इक साधर्ण सी बीमारी है लेकिन परिशान बहुत करती है गेस्टिक शरीर के किसी भी अंग में वो सकती है कभी-कभी डॉक्टर भी हार्ट अटेक बता देते हैं गेस की वज़े से खटी डका रहे आती हैं सर में दर्द होता है पेट में मरोडे होते हैं हार्ट में भी भी यह सकते हैं इसका एक्यूपरिसर पॉंट जो हम देते हैं तो 5 ए10 निट एम मैं घैस्टिक खाव अज़का ठीक हो जाता है यह जीमी है इसकी द्वारा हम पॉइंट दे सकते हैं हम पैन से भी पॉइंट दे सकते हैं अगर आपके पास जीमी ना हो तो पहला पॉइंट यह है जठर पेट बोलते हैं इसको पेट में पॉइंट दे रहा हैं इसको 20 से 25 वार ऐसे करके दवाते हैं पिर उसके बाद गेस्टिक का रीजन खान पान भी है और तनाब भी है तो खान पान अगर गड़ बढ़ है तो पेट का पॉइंट हम दे रहा है उससे ठीप वजाएगा तनाब की वज़े से भी गेस्टिक हो जाता है तो उसके लिए हम पिच्चुटरी पिनियल और मस्टिक वाला पॉइंट भी देते हैं जरूर देते हैं यह पिच्चुटरी का पॉइंट है इसको 10-15 बाद ऐसे करके प्रैसर करते हैं पर इसके बाद पिनियल यह हलका सा दर्द मिलेगा अगर पॉइंट ठीक है तो मस्टिक का पॉइंट है और एक पॉइंट यह है जैसे मैं अपने हाथ से दे रहे हूं आप अपने हाथ से दीजिए आपके हाथ का यह माप हो जाएगा यह पॉइंट यह 16 नम्मर है इस तरह से प्रैसर देंगे इसको लिंफ ग्लेंट्स बोलते हैं इससे भी बहुत जल्दी गैस रिलीफ से रिलीफ हो जाता है दूसरा चौथा पॉइंट है यह पॉइंट जहां गैप हमारा स्पाइन का पॉइंट है जहां पर भी अगर गैस होगी तो दवाने से गैस निकलने लग जाती है इसको भी हलके हाथ से ही देते हैं यह पॉइंट हम हाथ से देते हैं और इस पॉइंट को हम जिमी के द्वारा देते हैं और इस पॉइंट को भी हम जिमी से दे सकते हैं मास्फ थोड़ा चा पॉइंट देने के बाद गैस की प्रॉब्लम दूर हो जाती है